नमस्कार दोस्तों, AD CIVIL SERVICES classes में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आम आज हम लोग अपने इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि bpsc में जो current affairs पूछे जाते हैं वो कहाँ से आते हैं। और आपको मालूम है कि bpsc में जो current affairs है इसकी काफ़ी निर्णायक भूमिका है। यहाँ से हर exam में थर्टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इस थर्टी क्वेश्चन को हम लोग तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला बिहार स्पेशल, यानी कि बिहार के जो current affairs है वहाँ से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो पहला हम लोग देख लिए किसका, बिहार से। दूसरा जो पार्ट आता है वो नेशनल, यानी कि इंडिया से संबंधित जो न्यूज होगी वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। और तीसरा जो आता है इंटरनेशनल, यानी कि विदेश में जो घटनाएँ घट रही हैं वहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके एनालिसिस करने के बाद में मैंने ये निष्कर्ष निकाला है कि अगर थर्टी क्वेश्चन bpsc पूछ रहा है तो <clears throat> पाँच के आसपास क्वेश्चन जो है current affairs की मैं बात बोल रहा हूँ वो बिहार से संबंधित होते हैं। दस के आसपास जो क्वेश्चन होते हैं वो नेशनल current affairs होते हैं। लेकिन जो इंटरनेशनल current affairs की जो घटनाएँ होती हैं वहाँ से कम से कम जो है पंद्रह के आसपास क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये ज़्यादा भी हो सकते हैं। और जो सबसे बड़ी बात है कि जो इंटरनेशनल स्तर के जो current affairs पूछे जाते हैं वो उसमें आईआर इंटरनेशनल रिलेशन जो है उसमें काफ़ी उसकी निर्णायक भूमिका रहती है। कोई भी बड़ी घटना अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर घटती है तो वहाँ पर bpsc जो है काफ़ी ज़्यादा फोकस करता है। जैसे कि मान के चलिए कि अभी <clears throat> जो है रूस और इजराइल, सॉरी रूस और यूक्रेन के बीच में जो है युद्ध चल रहा है, वहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। इसी तरह से इजराइल फिलिस्तीन के बीच में जो अभी संघर्ष चल रहा है वहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना है। इसी तरह से जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ हैं, चाहे अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में आपका जी सेवन हो गया, जी ट्वेंटी हो गया, ब्रिक्स हो गया, और इसी तरह के और भी जो बिम्स्टेक, सार्क जैसे संगठन हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के, वो जो है पूछने जाने की ज़्यादा संभावना होती है bpsc में। हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। ये पेपर जो है फ्रेंड्स, जो bpsc का पेपर अभी हाल ही में कंडक्ट हुआ है हॉर्टिकल्चर का, ये ब्लॉक स्तर का जो ऑफिसर जो बनते हैं ये bpsc के द्वारा कंडक्ट किया गया था। तो इसको हम लोग आधार बनाकर देखेंगे कि bpsc में क्वेश्चन जो है किस टाइप के पूछे गए हैं। और जो 70 bpsc है, हमारा जो पर्पस है वो 70 bpsc है। तो यहाँ पर जो है किस तरह की हम लोग तैयारी करें कि यहाँ से क्वेश्चन जो है मैक्सिमम जो है current affairs के टेकल हो जाए। हम लोग को अपनी पढ़ाई में जो है रणनीति चेंज करनी पड़ेगी कि current affairs जो है bpsc जो है कहाँ से पूछ रहा है और वहाँ पर ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि current affairs जो है कहाँ से पूछे गए थे।
तो हम लोग केवल current affairs देखेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। <clears throat> यहाँ पर देखिए जो सबसे जो पहला क्वेश्चन current affairs का मिलेगा, ये चौथा नंबर, उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक 30 जनवरी 2024 को कहाँ स्थापित किया गया? चार विकल्प हैं। इसके बाद जो है <clears throat> जो सिक्स नंबर क्वेश्चन है इसको देखिए, जैसा कि मैं बात कर रहा था आपको मिलेगा। हाल ही में इटली में 13 से 15 जून 2024 तक आयोजित पचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर चर्चा नहीं हुई? ठीक है, तो ये चार विकल्प दिए हुए हैं। इसी तरह से आगे बढ़िए, मिक्सिंग में क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आपको साइंस के क्वेश्चन कुछ मिले, फिर इसके बाद जो है बीच में अलग क्वेश्चन आ गया, फिर यहाँ पर देखिए current affairs. ऋषि सुनक ने यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री के रूप में किसकी जगह ली? यानी कि ऋषि सुनक जब हटे तब इसके बाद जो नए प्रधानमंत्री जो है कौन बने हैं ब्रिटेन का, ये जानना चाह रहा है। इसी तरह से आगे देखते हैं और भी current affairs के जो क्वेश्चन है। हाँ, ये current affairs का ही क्वेश्चन है, 2023 का ही है। 2023 में किस देश के सर्जनों ने दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित सुअर का हृदय मानव में सफलतापूर्वक प्रत्यारोपित किया? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये current affairs. लोकसभा चुनाव 2024 से पहले अपने पद से इस्तीफा देने वाले चुनाव आयुक्त का नाम है, चार विकल्प हैं। इसी तरह से आगे देखते हैं कि और भी कौन से current affairs के क्वेश्चन पूछे गए, चूँकि इसमें मिक्सिंग है इसीलिए जो है आपको देखना पड़ेगा अलग-अलग टाइप के, ठीक है। अब इसके बाद जो है 22 देखिए, हाल ही में किस मुस्लिम बहुल देश ने हिजाब, महिलाओं के लिए सिर ढकने वाला कपड़ा के उपयोग पर इसे विदेशी परिधान करार देते हुए प्रतिबंध लगाने वाला कानून पारित किया है? ठीक है, तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मैक्सिमम अभी जो जितने भी क्वेश्चन देखें तो उसमें जो है आपको जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो घटनाएँ आपको देखने को मिल रही हैं, जो बड़ी घटनाएँ घटी हैं, तो वो आपको ज़्यादा वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। ये साइंस का क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये current affairs का क्वेश्चन है, ये नेशनल जो है वहाँ से। पेमा खांडू ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि लगातार कितनी बार वो बने, लगातार तीसरी बार, लगातार दूसरी बार, चौथी बार, पहली बार, तो ये जो है क्वेश्चन पूछा गया है। इसी तरह से जो है current affairs के और भी देख रहे हैं हम लोग कौन से क्वेश्चन जो है पूछे गए थे।
हम्म, यहाँ पर current affairs है। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली स्थापित करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसको भी आप बोल सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ही न्यूज है ये, ये नेशनल है। निम्नलिखित में से कौन 2024 में भारत रत्न का प्राप्तकर्ता नहीं है? आगे बढ़ते हैं हम लोग और current affairs का जो क्वेश्चन है उसको देखने का प्रयास करेंगे। हम्म, यहाँ पर देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ द्वारा वर्ष 2024 के लिए स्वास्थ्य संवर्धन हेतु प्रतिष्ठित नेल्सन मंडेला पुरस्कार किस संस्थान को प्रदान किया गया? ठीक है, तो ये क्वेश्चन था current affairs का। इसी तरह से और भी क्वेश्चंस देख रहे हैं हम लोग। यहाँ पर है, भारत की पहली स्वदेशी रूप से निर्मित हाइड्रोजन ईंधन सेली फेरी बोट जिसका उद्घाटन मार्च 2024 में प्रधानमंत्री द्वारा किया गया, किसके द्वारा विकसित की गई थी? तो ये कंपनी का नाम पूछ रहे हैं यहाँ पर। इसके बाद जो है current affairs का ये 81, शशिकांत दास जो भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान और 25वें गवर्नर के रूप में कार्यरत हैं, पहले थे। हालांकि इसको आप बोल सकते हैं कि ये <clears throat> Shashikant दास तो बहुत पहले से ही बने हुए थे, तो एक अलग टाइप का ये क्वेश्चन है। तो जो जब जिस समय बने थे तो उस समय ये सुर्खियों में रहा होगा। तो ये क्वेश्चन जो है 81 अलग टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए 2023 में होयसला के पवित्र समूह को प्रतिष्ठित सूची में जगह मिलने के साथ भारत में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की संख्या बढ़कर हो गई है। कितनी हो गई है? डायरेक्ट यहाँ पर संख्या पूछा गया। इसके बाद आगे बढ़ते हम लोग, हाँ यहाँ पर देखिए एट्टी सेवन, अट्ठाईस मार्च 2024 को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे ने निम्नलिखित के एप्लीकेशन से संबंधित मामले में इजराइल के खिलाफ अतिरिक्त अंतरिम उपायों का आदेश दिया। तो यहाँ पे कन्वेंशन है, पहला 1907 के हेग कन्वेंशन, 1948 के नरसंहार कन्वेंशन, 1899 के हेग कन्वेंशन, उन्नीस सौ उनचास के जिनेवा कन्वेंशन।
इसके बाद जो है आगे और भी current affairs के क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिलेंगे। हाँ, 90 जो है अठारहवीं लोकसभा के लिए प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे चुना गया है? तो चार ऑप्शन है यहाँ पर, ये बताना था आपके लिए। इसके बाद देखिए 92, 92 में है कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय आईसीसी के अभियोक्ता ने 20 मई 2024 को निम्नलिखित में किसके विरुद्ध गिरफ्तारी वारंट का अनुरोध किया? तो देखिए यहाँ पर भी जैसा कि मैं बता रहा था, आप देख रहे होंगे कि मैक्सिमम जो, जो भी घटना है अगर इंटरनेशनल स्तर की पूछी गई तो उसका कहीं ना कहीं संबंध जो है आईआर से रिलेशन है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपको जो है टैकल करने पड़ेंगे और आपको जो है माइंड को जो है ज़्यादा जो है यहीं पर फोकस करना पड़ेगा अगर आप current affairs पढ़ रहे हैं तो। अगर और आपको यह भी देखना पड़ेगा जो प्रीवियस ईयर bpsc का पूछा हुआ है, आप वहाँ पर देखिएगा तो आपको खुद पता चलेगा कि इस टाइप के bpsc जो है बहुत सारे क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं वहाँ से। तो हमारा फोकस जो होना चाहिए कि जब भी current affairs पढ़े तो उसमें जो है इंटरनेशनल न्यूज़ पढ़े तो उसमें आईआर से संबंधित जो भी घटनाएँ घट रही है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, बड़ी घटनाएँ, चाहे वो किसी संगठन से संबंधित हो, युद्ध संघर्ष से, संधि से, किसी भी तरह के जो है समझौते से संबंधित हो, तो उस पर हम लोग फोकस करें। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलेंगे हम लोग अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।